Welcome back to everyone. आज हम लोग कक्षा पाँच नैतिक शिक्षा के पाठ उन्नीस दयानंद प्रशस्ति, इस पाठ का अर्थ समझेंगे। इसमें जो पोएम दिया गया है और दयानंद जी के बारे में आप सब पहले से जान रहे हैं, पिछले क्लासेस से जान रहे हैं। उम्मीद है आप पहचान रहे होंगे इन महान विभूति को। यही महर्षि दयानंद हैं। इनकी ही एक कविता है जिसका हम लोग अध्ययन इस पाठ में करने जा रहे हैं। इनके जीवन पर आधारित यह कविता है। बताएं तुम्हें हम दयानंद क्या था, ऋषि था, मुनि था, कोई देवता था। बताएं तुम्हें, इस कविता के माध्यम से जो लेखक है वह बताना चाह रहा है, पोएट लेखक, कि दयानंद कौन था, क्यों हम उनके बारे में इतना पढ़ रहे हैं, इतना जान रहे हैं, हमको पढ़ाया जा रहा है। क्या वह कोई ऋषि था, क्या वह कोई मुनि था, या फिर कोई देवता था। अंधेरे में ठोकर जो जन खा रहे थे, वे गुमराह उनके लिए रहनुमा था। हमारे देश में पाखंड का, अधर्म का राज फैला हुआ था और इस अंधेरे में जो लोग थे, पब्लिक थे, वो ठोकर खा रहे थे, उनको गुमराह किया जा रहा था, उनके सीधेपन का लाभ उठाया जा रहा था। लोग अज्ञान अज्ञानी थे, जितना ज्ञान होना चाहिए था वो ज्ञान नहीं था। तो ऐसे गुमराह लोगों के लिए दयानंद रहनुमा था। रहनुमा मतलब लीडर या मार्गदर्शक या देवता कह सकते हैं। जिसे हमने गलती से समझा था दुश्मन, वही राष्ट्र नौका का नाविक महा था। जब दयानंद जी लोगों को जागरूक करने का काम कर रहे थे तो पाखंड फैलाने वाले लोगों ने उनका बड़ा जम के विरोध किया, उनके प्रति गलत धारणाएं फैला दी लोगों के बीच में, तो पब्लिक उनको अपना दुश्मन समझने लगी। लेकिन जब लोगों को समझ में आने लगा सच्चाई, जब उन्हें ज्ञान होने लगा, तो वो समझ गए कि ये कोई और नहीं, यही वो नाविक है जो हमारे देश को, हमारे राष्ट्र को आगे तक लेके जा सकता है। आगे देखिए, निशा हिंदुओं का मिटा जा रहा था, उसी की थी हिम्मत बचाया हमें था। जो हिंदू समाज के लोग थे, हिंदू समाज के लोगों की संस्कृति को धीरे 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 मिटाया जा रहा था।
तो स्वामी दयानंद जी ने आगे बढ़कर लोगों को जागरूक किया, उनको ज्ञान दिया और दयानंद जी की हिम्मत की वजह से ही हिंदू समाज फिर से संभल पाया और पनपने लगा। निभाया था दीक्षा के व्रत को अनूठा, विरजानंद का शिष्य प्यारा महा था। जो दयानंद जी थे वो स्वामी विरजानंद के बहुत प्यारे शिष्य थे और उन्होंने जो वचन दिया था अपने गुरु को, उस दीक्षा के व्रत को उन्होंने पूरी तरह से निभाया। यहाँ पर मैं थोड़ा सा याद दिला दूं, स्वामी विरजानंद जी का भी पाठ में आप लोगों ने पिछले पाठ में कुछ अध्ययन किया होगा तो आपको याद होगा कि विरजानंद जी के पास तीन वर्ष तक स्वामी दयानंद जी ने शिक्षा ग्रहण किया था और जब शिक्षा पूर्ण हो गई और गुरु दक्षिणा देने के लिए विरजानंद जी के सामने दयानंद जी आए तो दयानंद जी ने विरजानंद जी ने वहाँ दयानंद जी से प्रतिज्ञा ली कि वो आजीवन आर्य समाज के प्रचार प्रसार पर अपना जीवन लगाएंगे और देश और समाज के लोगों को जागरूक करेंगे। गरज कोई माने न माने मुसाफिर, दयानंद दर्दे वतन की दवा था। कोई माने चाहे न माने, लेकिन सच्चाई यही है कि यही महर्षि दयानंद, स्वामी दयानंद ही थे जिन्होंने समाज को एकजुट किया, समाज के लोगों को ज्ञान दिया, समाज के लोगों के मन से पाखंड और जो कुरीतियाँ थी उसके अंधकार को मिटाया। सच पूछिए तो ये दयानंद कोई और नहीं, हमारे इस वतन की दर्दे दवा थी। जो ये हमारा वतन कहार रहा था इन अधर्मियों की वजह से, पाखंडों की वजह से, उस दर्द को कम करने का काम कौन किया? स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने किया। इस तरह से इस पाठ में जो कुछ दिया हुआ था उसे मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। पाठ से ही संबंधित यहाँ कुछ खाली जगह दिया गया है। दयानंद गुमराहों के लिए डैश था, क्या था भाई? अब मुझे कमेंट करके आप बताइए। देखते हैं कितने लोगों को पाठ समझ में आ गया। दयानंद राष्ट्र नौका का महान नाविक था। देखिए यहाँ मैंने आंसर खुद ही बोल दिया। इस बार देखते हैं कौन कमेंट करके आंसर देता है। दयानंद की डैश ने हिंदुओं का निशा मिटने से बचाया। अब इसका उत्तर देखते हैं कितने लोग कमेंट कर पाते हैं। दयानंद डैश का प्यारा शिष्य था। दयानंद जी किसके शिष्य थे? सबको नाम याद होगा, उम्मीद करता हूं कमेंट करके जवाब देंगे आप। दयानंद दर्दे डैश की दवा था। दयानंद दर्दे डैश की दवा था।
बच्चों, इस पाठ का खाली जगह का उत्तर का वीडियो तो हमने बनाया ही है, साथ ही साथ इसमें और पाठ के अंदर से कौन-कौन से प्रश्न बन सकते हैं उससे संबंधित वीडियो भी बनाया हूं, जो कि kanakclasses पर अवेलेबल है। आप वहां से उत्तर देख सकते हैं और अभ्यास कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं चैनल पर, और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। Thank you for watching the video.